तो हम लोग पॉल्यूशन डिस्कस कर रहे हैं, प्रदूषण डिस्कस कर रहे हैं, और हमने पिछली क्लास में एयर पॉल्यूशन यानी वायु प्रदूषण की बात की थी। आज हमारा वायु प्रदूषण खत्म हो जाएगा और कल हम लोग जल प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण की बात करेंगे और इस तरह से हमारा प्रदूषण वाला पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। प्रदूषण कंप्लीट होते ही ये आपका जलवायु परिवर्तन के जो कारण हैं, जलवायु परिवर्तन के कारण वो हमारे खत्म हो जाएंगे, मतलब उसका डिस्कशन कंप्लीट हो जाएगा। क्योंकि हमारे जलवायु परिवर्तन के तीन मुख्य कारण हमने बताए थे, ग्रीन हाउस इफेक्ट, दूसरा हमने बताया था ओजोन डिप्लेशन को लेकर, और तीसरा हमने बताया था प्रदूषण। तो प्रदूषण में हमने वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण और जल प्रदूषण इसकी बात की थी। तो जिसमें वायु प्रदूषण हमारा कंप्लीट हो जाएगा, जल प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण का डिस्कशन अभी नहीं हुआ है, वो कल हो जाएगा। अब इसके बाद में हमें क्या करना है, मैं पहले आपको ये पूरी बात बता दूं, उसके बाद ही हम आज की क्लास डिस्कस करेंगे। देखो, आपका जो सबसे बड़ा भाग है सिलेबस का, अगर आप देखें तो वनों से संबंधित पार्ट हमारा सबसे ज़्यादा एग्जाम में आता है और सबसे ज़्यादा भाग ये होता भी है, वनों से संबंधित जो बातें होती हैं, इसमें क्या-क्या हम लोग डिस्कस करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। फॉरेस्ट एंड फॉरेस्ट रिलेटेड जितने पार्ट होते हैं इसमें, जैसे हम यहाँ पर राष्ट्रीय पार्क की बात करेंगे, हम यहाँ पर वनों के जो कानून है, वनों के संरक्षण को लेकर, जैसे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, इस तरह के जो भारत सरकार के द्वारा कानून बनाए गए हैं उनकी हम सब बात करेंगे, वो वाला आपका पूरा पार्ट यहाँ कंप्लीट होगा। इसके अलावा जैसे हम हाथी प्रोजेक्ट, ठीक है, इसके अलावा प्रोजेक्ट टाइगर, ये सारी बातें हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। यानी कि वन और वन्य जीव से संबंधित जो हमारा भाग है वो पूरा का पूरा हमारा एक बहुत ही महत्वपूर्ण, और उसको आप चाहो तो छोटे-छोटे डिवाइड जो पॉइंट हैं उसमें भी देख सकते हो, या हम एज अ होल पूरा डिस्कशन करेंगे, उसमें सारे के सारे टॉपिक ऑटोमेटिकली कवर हो जाएंगे। जो सबसे ज़्यादा एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं वो इस वाले पार्ट से हमसे पूछे जाते हैं। दूसरा, हम लोग यहाँ पर कृषि की जो विधियाँ हैं, हैं भारत में, भारत की जो कृषि प्रणाली है, भारतीय कृषि प्रणाली, उसका भी हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके अलावा एक पार्ट जो हमने सबसे अंत में रखा है, मतलब पहले तो ये वाला पार्ट होगा, उसके बाद में जो पर्यावरण में अंतिम पार्ट होता है, जो सबसे महत्वपूर्ण पार्ट माना जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट माना जाता है, ठीक है, वो क्या है, पर्यावरण एवं सतत विकास। सतत विकास इसको सबसे बाद में क्यों रखा है, क्योंकि आपने जितने भी टॉपिक पढ़ लिए होंगे उसमें आपको पूरी एक समझ पैदा हो जाएगी पर्यावरण को लेकर। ये एक कंक्लूजन के पॉइंट, या आप ये समझ सकते हो, इसको हम एक कंक्लूजन के लेवल पर डिस्कस करेंगे, या हम ये कह लें कि जो भी हमने यहाँ पर समझ अपनी पैदा की है उसके बाद में हम ये बहुत अच्छे से समझ पाएंगे कि पर्यावरणीय संतुलन कैसे बिठाया जा सकता है, इसके अनुसार हम ये सब चीज़ समझ जाएंगे कि सतत विकास की आवश्यकता क्या है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है। धारण जो हमारे कृषि को लेकर भी अगर हम बात करें तो धारणीय कृषि या सतत कृषि या सस्टेनेबल एग्रीकल्चर की बात होती है। और इसके लिए हमारे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आखिर जो प्रयास किए जा रहे हैं वो क्यों किए जा रहे हैं, इतना ज़्यादा उस पर क्यों जोर दिया जा रहा है और वो क्या प्रयास हैं। तो ये वाला पार्ट कंप्लीट होते ही आपका सिलेबस का एक एक हिस्सा पूरा हो जाएगा। ठीक है, आप अगर देखेंगे तो एनवायरनमेंट का कुछ भी पार्ट ऐसा नहीं होगा, आपके सिलेबस का कोई भी हिस्सा ऐसा नहीं होगा जो कवर ना हो गया हो, सारा पार्ट आपका इन तीन भागों में कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, जैसे एक भाग हमारा मैंने बताया था कल पूरा हो जाएगा, दूसरा भाग ये हो जाएगा, तीसरा भाग ये हो जाएगा। ये तो छोटा सा पार्ट है, ये तो तीसरा भाग क्या, यही है सबसे बड़ा पार्ट, छोटा है पर ये इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, और ये एक विस्तृत भाग है जिसमें हमें समय लगेगा, इसी जो समय लगेगा वो इसी में ही लगेगा, आप ये समझ सकते हो, इसमें तो कम ही समय लगेगा। चलो शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। तो आज का हमारा डिस्कशन स्टार्ट होता है यहाँ से। ये वाला हमारा जो पार्ट है, ये वाला पार्ट है हमारा एसपीएम। एसपीएम क्या होता है इसके बारे में हम देखेंगे। वास्तव में एसपीएम क्या है, ये हमारा सॉलिड जो पार्टिकल्स होते हैं या सॉलिड पार्टिकुलेट मैटर जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, उसकी अगर प्रेजेंस होती है, सस्पेंडेड होते हैं एक्चुअली, ठीक है, तो इसको हम सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर बोलते हैं। जो सस्पेंड का मतलब होता है बैठा हुआ कोई चीज़, जैसे मान लो पानी है, पानी में एक तो ऐसा होगा जो घुल जाए और एक ऐसा पार्ट हो सकता है जो घुले नहीं, नीचे बैठ जाएगी, इसको सस्पेंडेड बोलते हैं। ठीक है, सस्पेंशन बन गया, इसको ये बोला जाता है। है अब आप ध्यान से सुनो, अब सपोज हमारे पास में ये वायु है, है जिसमें हम सांस ले रहे हैं, यहाँ पर अगर धूल के कण होते हैं, सांस के द्वारा वो धूल के कण हमारे फेफड़ों में चले जाते हैं, धूल के कण के रूप में, डस्ट जिसको हम बोलते हैं, तो उसका एक रेंज होती है पार्ट जो हमारी, जिसको हम बोलते हैं पर्टिकुलेट मैटर, वो हम आगे देखेंगे, साइज जिसको हम बोल रहे हैं, ठीक है, वो सब हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी हम ये समझते हैं कि ये एसपीएम क्या है। तो वो जो पार्टिकल्स हमें ठोस या हम सॉलिड पार्ट जिसको हम बोल रहे हैं, वो हमारी सांस के थ्रू अंदर जा रहे हैं, तो जिससे क्या हो रहा है, श्वसन संबंधी रोग हो रहे हैं, हैं हमारे फेफड़ों में विकार पैदा हो रहा है, तो ये एक तरीके का पॉल्यूशन तो है ना। तो यही पॉल्यूशन जो हम यहाँ देख रहे हैं, इसमें एक कैटेगरी है एसपीएम के द्वारा, वायु प्रदूषण ही तो हो रहा है, एसपीएम से भी वायु प्रदूषण हो रहा है। और ये एसपीएम किस रूप में आपको मिल सकता है, देखो डस्ट के रूप में मिलेगा, डस्ट में मिलेगा, डस्ट तो आप देखते ही हो, इसके अलावा नहीं धूल के कण में, इसके अलावा धुएं में, कोहरा में ये हमारा प्रेजेंट रहता है। तो यहाँ पर अगर हम देखें एसपीएम वायु में ठोस पदार्थ की उपस्थिति है, जो ध्रूम यानी कि कोहरा, ध्रूम का मतलब होता है धुआं, ठीक है, धूल, डस्ट और वाष्प के रूप में, वेपर के रूप में होते हैं। ये धुंध, धुंध क्या होता है मैं अभी आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करूंगा। धुंध एक्चुअल में स्मॉग होता है, ठीक है, स्मॉग। स्मॉग क्या होता है, ये दो शब्दों से मिलकर बना है, स्मोक और प्लस फॉग, यानी कोहरा और धुआं। धुआं के साथ जो कोहरा होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, धुंध बोलते हैं या स्मॉग बोलते हैं, ठीक है। स्मॉग भी दो तरह की होती है जिसका डिस्कशन मैं अभी करूंगा, ठीक है, लेकिन पहले आप एसपीएम वाले पार्ट को देखो। जब धुंध हो रही होती है तो हम देखते हैं कि विजिबिलिटी कम हो रही है, धुआं हो रहा, या हम ये देखते हैं कि जब यहाँ पर कोहरा हो रहा होता है तब भी हम बोलते हैं विजिबिलिटी कम है, ठीक है, दृश्यता कम है। तो ये विजिबिलिटी को कम करते हैं, जब भी कोहरा धुंध होता है तो विजिबिलिटी को कम करते हैं। इन पदार्थों के कारण हमारे फेफड़ों में जाने से फेफड़े और श्वसन संबंधी रोग उत्पन्न हो जाते हैं। तो एक तो आपको ये पहचानना कि एसपीएम भी वायु प्रदूषक है, एसपीएम भी एयर पॉल्यूटेंट है। एसपीएम क्या है, एयर पॉल्यूटेंट। अब एक हम पढ़ते हैं SO2। SO2 क्या है, SO2 के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं हम लोग। देखो ये जो सल्फर डाइऑक्साइड है, हर उस फ्यूल में जिसमें सल्फर होगा डेफिनेटली वहां पर SO2 combustion के बाद निकलेगी। हर उस फ्यूल में जिसमें कार्बन होगा, कार्बन डाइऑक्साइड कंबसन के बाद निकलेगी। तो खास करके जो कोयला दहन होता है, कोयले का यानी कोल का कंबसन होता है, तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड तो निकलेगी ही, कार्बन होगा, लेकिन उसमें सल्फर की प्रेजेंस की वजह से सल्फर डाइऑक्साइड निकलती है। और यहाँ पर क्या होता है, मुख्यतः ये थर्मल प्लांट, पावर प्लांट में निकलती है। तो SO2 हमारे जो वायु प्रदूषण में तो इस तरह से हमें देखने को मिल ही रही है, जो स्मोक को पैदा करती है, स्मोक का एक कारण होता है, ठीक है। स्मोक मैं फिर बता रहा हूँ, वही सेम चीज होगी, धूम कोहरा जिसको हम बोलते हैं, धुआं और कोहरा, ठीक है। अब जो सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि जो सल्फर के ऑक्साइड होते हैं और नाइट्रोजन के ऑक्साइड होते हैं वो एसिड रेन का कारण बनते हैं। बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन इसको लेकर आता है, एसिड रेन की वजह क्या होता है। तो एसिड रेन की वजह दो ही होते हैं, दो ही आपके सामने विकल्प होंगे, या तो सल्फर के ऑक्साइड या नाइट्रोजन के ऑक्साइड। अगर दोनों ही विकल्प में होंगे तो आप बताओगे ये दोनों ही एसिड रेन का कारण है। क्यों? क्योंकि सल्फर का ऑक्साइड क्या करेगा, वाटर के इसको मिलेगा, अगर वाटर कहीं से H2O मिलेगा जब ह्यूमिडिटी होगी तो ये उसके साथ में मिलकर सल्फर ऑक्साइड है तो सल्फ्यूरस एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड, इस तरह से ये एसिड बना सकता है। ऐसी नाइट्रोजन के ऑक्साइड अगर यहाँ पर वाटर के साथ मिलेंगे ह्यूमिडिटी में तो वो नाइट्रोजन के एसिड यानी कि नाइट्रिक एसिड का फॉर्मेशन कर सकता है। तो यहाँ पर ये रेन की फॉर्म में जब हमें दिखता है तो ये एसिड रेन होती है। पिछली क्लास में मैंने थोड़ा सा डिस्कशन किया था, आज ये भाग फिर से आ गया एसिड रेन वाला। फिलहाल आप छोटी सी बात यहाँ पर समझ लो कि ये अम्ल वर्षा यानी एसिड रेन का भी एक घटक है। SO2 से फेफड़े संबंधी बीमारी हो जाती है और ये स्मोक का कारण बनता है। अब ध्यान से समझो मेरी बात को, स्मोक एक तो ये ही हो गया जिसको हम बोले क्लासिकल स्मोक, लेकिन दो तरीके के स्मोक होते हैं। जो दूसरा स्मोक है उसको जरा समझते हैं। दूसरा जो स्मोक होता है इसको हम बोलते हैं फोटोकेमिकल स्मोक। इसको समझना है, फोटोकेमिकल स्मोक ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसको समझना बहुत ही जरूरी है। इसको हम बोलते हैं प्रकाश रासायनिक, प्रकाश रासायनिक धुंध, प्रकाश रासायनिक धुंध। ये क्या होता है प्रकाश रासायनिक धुंध? देखो आप इसको इस रूप में देख सकते हो। सपोज नाइट्रोजन के ऑक्साइड हैं, ठीक है, नाइट्रोजन के ऑक्साइड कैसे मिलेंगे भाई? नाइट्रोजन हमारे जो वायुमंडल है उसमें नाइट्रोजन की अगर हम परसेंटेज बाई देखें तो सबसे ज़्यादा परसेंटेज नाइट्रोजन की होती है, लगभग 80 परसेंट, अस्सी से थोड़ा कम, ठीक है। तो यहाँ अगर हम देखें कि सबसे ज़्यादा परसेंटेज नाइट्रोजन की हो रही है तो यहाँ पर ये ऑक्सीजन के साथ में ट्रीट करके क्या बना सकता है? नाइट्रोजन के ऑक्साइड बना लेगा। अब नाइट्रोजन के ऑक्साइड हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन क्या होते हैं? हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन का मतलब होता है हाइड्रोजन और कार्बन के कंपाउंड। जब नाइट्रोजन के ऑक्साइड हाइड्रोजन और कार्बन के कंपाउंड के साथ में ट्रीट होते हैं, लेकिन ये लाइट की प्रेजेंस में ऐसा होता है, लाइट की प्रेजेंस में, यानी कि अक्सर जो लाइट हम यूज करते हैं वो कौन सी होती है इसमें? अल्ट्रावायलेट लाइट, पराबैंगनी किरणें। जब पराबैंगनी प्रकाश में पराबैंगनी किरणों के साथ यहाँ पर एक रिएक्शन हो जाती है, तब यहाँ एक द्वितीयक प्रदूषक, आपको याद है ना पिछली क्लास, सेकेंडरी पॉल्यूटेंट, तो यहाँ पर जो द्वितीयक प्रदूषक के रूप में हमें क्या मिल रहा है? पेन मिल रहा है, पेन, ठीक है। पेन क्या होता है मैंने पिछली क्लास में आपको बताता है, बताया था। अब ये पेन अगर हमारे वायुमंडल, अगर ये पेन हमारे एनवायरनमेंट में आएगा, ठीक है, पेन अगर हमारे पर्यावरण में आएगा तो ये एक प्रदूषक की तरह होगा। और मैंने आपको बताया था कि पेन से क्या होता है, हमारी आंखों में जलन, सबसे सीधा जो पहचानने का तरीका है वो आंखों में जलन हो जाएगी, इरिटेशन हो जाएगी, त्वचा रेडिश इस तरह से हो जाएगी। तो यहाँ पर इस पेन की वजह से ऐसी समस्याएं हमारे पर्यावरण में पैदा हो जाती हैं, ठीक है, जो प्रदूषक की तरह कार्य करेगा, जो प्रदूषण हो जाएगा, इसको हम बोलेंगे कि हमारा जो पर्यावरण है वो प्रदूषित हो गया है। अब ये प्रदूषण कैसा है?
सेकेंडरी प्रदूषण है, है नहीं है? सेकेंडरी का मतलब द्वितीयक प्रदूषण है, द्वितीय सॉरी द्वितीयक प्रदूषक है, सेकेंडरी पॉल्यूटेंट है। ये सेकेंडरी पॉल्यूटेंट हुआ ना, प्राइमरी सेकेंडरी क्या होते हैं पिछली क्लास से आपको समझ आ गया होगा। अब जरा हम देखते हैं क्या ऐसे पेन का ही निर्माण होता है? नहीं, इस तरह से हम ओजोन का भी निर्माण देखते हैं। ओजोन भी आपको याद होगा, मैंने पिछली क्लास में भी आपको बताया था कि अगर ऑक्सीजन के साथ में नेसेंट ऑक्सीजन मिल जाए तो अल्ट्रावायलेट रेज के साथ में वो ओजोन का निर्माण करती है। लेकिन ये ओजोन अगर स्ट्रेटोस्फीयर में बनती है तो तो वो अच्छी बात है, क्योंकि स्ट्रेटोस्फीयर में जो ओजोन लेयर है वो हमें प्रोटेक्ट कर रही है, ठीक है। लेकिन अगर ये हमारे क्षोभ मंडल में यानी ट्रोपोस्फीयर में बन रही है या हमारे पर्यावरण में ये एंटर कर रही है तो ये प्रदूषक है, ये पॉल्यूटेंट है, और ये एक विषैली गैस के रूप में भी आप इसको देख सकते हो अगर हमारे पर्यावरण में इसकी मात्रा ज़्यादा हो रही है तो। क्यों? क्योंकि ये भी हमारे आंखों के संबंधी विकार पैदा करेगी, ये भी हमारे लिए हार्मफुल होगी। तो ये पॉल्यूशन है, लेकिन ये सेकेंडरी पॉल्यूशन है। अब पॉल्यूटेंट है, सॉरी ये पॉल्यूटेंट है लेकिन ये सेकेंडरी पॉल्यूटेंट है। अब यहाँ पर एक बात ध्यान से समझो, ये जो हम यहाँ देख रहे हैं कि नाइट्रोजन के ऑक्साइड हाइड्रोकार्बन के साथ में लाइट की प्रेजेंस में कुछ ऐसा बना रहे हैं, तो जो धुंध पैदा कर रहे हैं, जिससे इस तरह की धुंध हो रही है, इस तरह का स्मोक बनना है, तो इसको हम फोटोकेमिकल स्मोक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फोटोकेमिकल स्मोक, प्रकाश रासायनिक धुंध। नाम भी इतना ऐसा सिंपल है कि आप आराम से पहचान लोगे, प्रकाश रासायनिक धुंध, यानी प्रकाश के साथ में एक रासायनिक क्रिया होकर, प्रकाश के साथ में एक रासायनिक क्रिया होने के बाद जो कुछ कंपाउंड बन रहे हैं वो धुंध बना रहे हैं। धुंध मतलब स्मोग, यहाँ पर स्मोग पैदा कर रहे हैं, तो बस उसी धुंध को हम फोटो केमिकल स्मोक बोल रहे हैं, है नहीं? एकदम सिंपल बात है, ठीक है, बस नाम जानना जरूरी है और कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फोटोकेमिकल स्मोक, अगला पार्ट है प्रकाश रासायनिक धुंध, फोटोकेमिकल स्मोक। ये एक पद है जो कुछ विशेष रसायनों के प्रकाश से अवक्रिया का परिणाम है। विशेष रसायनों के, यानी कि कुछ स्पेशल केमिकल्स का लाइट के साथ में ट्रीटमेंट हो रहा है। जैसे मैंने उदाहरण आपको लिया था, नाइट्रोजन के ऑक्साइड हाइड्रोकार्बन के साथ अभिक्रिया कर रहे हैं लेकिन प्रकाश के साथ में, ठीक है। तो ये इसका परिणाम है प्रकाश रासायनिक धुंध का प्राथमिक स्रोत क्या होता है? ओजोन, ओजोन माना जाता है। ऐसे यहाँ पे पेन का निर्माण, ये भी क्या है? प्रकाश रासायनिक धुंध, प्रकाश रासायनिक धुंध। तो आप समझ जाओगे, दो नाम आप याद रख लो, पेन और ओजोन, ठीक है, पेन और ओजोन।
अब देखते हैं फ्लाई एस क्या होता है। ये तो बहुत आसान सी बात है, उड़ती हुई धूल है, फ्लाई राख, उड़ती हुई राख, फ्लाई एस। ये क्या होता है, आपने देखा होगा कि जो कुछ इंडस्ट्री होती हैं उसमें अगर हमारी जैसे कोल इंडस्ट्री है या कुछ इस तरह की हमारी इंडस्ट्री है जहाँ पर ऐसी राख के रूप में कोई चीज़ उड़ती हुई, उड़ने का मतलब है कि हवा में वो आ जाए और वो प्रदूषक की तरह कार्य करे, पॉल्यूटेंट की तरह बने, तो वो सब फ्लाई एस है। यहाँ पर क्या होता है, ठोस पदार्थों के दहन के उपरांत फ्लाई एस उत्पन्न होता है। फ्लाई एस यही है, वो जो उसकी राख जिसको हम बोल सकते हैं वही फ्लाई एस है। या आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो बहुत आसान सी भाषा में कि मान लो कहीं पर कोई उद्योग धंधा चल रहा है, फैक्ट्री वहाँ पर चल रही है, तो जो आसपास की जगह है वहाँ आप देख रहे होगे कि वहाँ पर ब्लैक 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 कोई चीज़ यहाँ इकट्ठी हो रही है, ठीक है, और आप वहाँ देखते हो कि ये किस वजह से हुआ, तो आपको पता लगता है कि अच्छा ये वो जो फैक्ट्री चली उसकी वजह से यहाँ पर ये पैदा हो गया है। तो यही चीज़ फ्लाई एस है, ठीक है, ये फ्लाई एस है। फ्लाई एस गैसों के साथ वायुमंडल में ऊपर उठता है, ठीक है, ऊपर उठेगा। जो फ्लाई एस ऊपर नहीं उठ पाती उसे धरातलीय एस यानी बॉटम एस कहते हैं। भाई जो ऊपर नहीं उठाएगी वो नीचे आ जाएगी, ठीक है। जो फ्लाई एस, इसका नाम तभी पड़ा है कि वो हल्की है और वायु के साथ में ऊपर उठ रही है, तो वो फ्लाई एस है। लगभग 73% भारत की जो पावर क्षमता, जो भारत की पावर क्षमता है वो कैसी है, थर्मल है। ये भी एक फैक्ट की तरह आप याद रख सकते हो कि आज की डेट में, अब देखो आगे क्या होगा वो एक अलग बात है, क्योंकि आगे हमारा क्या संकल्प है कि हम जो रिन्यूएबल एनर्जी है ना, रिन्यूएबल एनर्जी जिसको हम बोलते हैं अक्षय ऊर्जा, उसको हम 50%, 50% तक लेके आना है हमें, यानी कि जो हमारी आवश्यकता है, ऊर्जा आवश्यकता है, उसकी पूर्ति हम 50% अक्षय ऊर्जा से करेंगे। ये 2030 तक का हमारा टारगेट है। अभी लगभग, हालाँकि इसमें अब कमी आएगी, नए डेटा के अनुसार ये कम होगी, ठीक है। भारत की जो पावर, हमारी जो पावर है, भारत की पावर क्षमता वो थर्मल है। हम थर्मल बेस्ड ही हम अपनी जो पावर का या ऊर्जा का इस्तेमाल कर रहे हैं, या जो इलेक्ट्रिसिटी पैदा हो रही है वो थर्मल बेस्ड है, जिसमें 90% कोल के आधार पर उत्पन्न होती है, ठीक है। मतलब जो हमारा 73 भारत की जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी है, जो हम इलेक्ट्रिसिटी जितनी पैदा कर रहे हैं वो 73% इलेक्ट्रिसिटी हमारी थर्मल पावर वाली है, थर्मल पावर। और वो थर्मल पावर प्लांट होते हैं वो 90% कोल आधारित होते हैं, ठीक है। तो ये एक बात तो है ही कि इसकी वजह से क्या होगा, फ्लाई एस आएगी। अब जो फ्लाई एस होगी उससे श्वसन संबंधी रोग हो सकते हैं, वो तो आप समझ ही जाओगे इसकी वजह से, लेकिन इसके कुछ फायदे भी हैं, या आप ये कह लो कि इसका एक टेक्निक तरीका भी है कि अगर हम इस फ्लाई एस को एक्युमुलेट करा दें कहीं पर है और उसका उपयोग भी कर लें हम लोग, तो हमारा जो वातावरण है वो भी शुद्ध होगा और फ्लाई एस जो पैदा हो रही है उसका कुछ ना कुछ यूटिलिटी हो जाएगी, उपयोगिता भी हो जाएगी, वो भी हम देखेंगे।
यहाँ पर फ्लाई एश के जो घटक होते हैं यानी कंपोनेंट, ठीक है, कंपोनेंट ऑफ फ्लाई एश क्या होते हैं? एल्यूमिनियम सिलिकेट, सबसे बड़ी मात्रा में एल्यूमिनियम सिलिकेट पाया जाता है, ठीक है। अगर आपसे पूछे फ्लाई एश में क्या होता है तो सिलिकेट होते हैं, सिली एस आई सिलिकेट, ठीक है। सिलिकेट आपने देखा होगा ना, जैसे कोई रेत देखते हो तो उसमें भी सिलिका आपको देखने को मिलता है। तो ये जो सिलिकॉन डाइऑक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड, ये हमारे मेन कंपोनेंट है। तो फ्लाई एश के अगर कोई मेन कंपोनेंट पूछे क्या होता है तो आप बताओगे aluminium silicate, silicon dioxide, calcium oxide, ये सब फ्लाई एश के कंपोनेंट है। फ्लाई एश के कणों में सिलिका, एल्युमिना, लोहा ऑक्साइड, कैल्शियम और मैग्नीशियम और टॉक्सिक भारी धातुओं जैसे लेड, जैसे लेड, आर्सेनिक, कोबाल्ट, तांबा इत्यादि इसमें मिलती हैं। अब आप बताओ, जब कुछ हमारे पास टॉक्सिक मेटल भी यहाँ पर मिलती हैं, टॉक्स, टॉक्सिक धातुएँ भी अगर हमें मिलती हैं, तो ये विषैली धातु के रूप में हमारे शरीर में पहुंचेंगी तो स्वाभाविक सी बात है पॉल्यूटेंट की तरह तो ये है ही, और ये हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। तो इसको हम लोग कैसे इस पर्यावरण का प्रभाव देखते हैं, फिर हम ये देखेंगे कि इसको हम कैसे इसका हम निराकरण कर सकते हैं, ये भी हमें देखना है। लेकिन पहले हम देखते हैं पर्यावरण पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। फ्लाई एश वायु तथा जल प्रदूषण का कारण है। वायु जल प्रदूषण स्वाभाविक सी बात है कि फ्लाई एश की वजह से हो सकता है, वायु तो साफ ही दिख रहा है और जल प्रदूषण का भी कारण बन सकता है। ये श्वसन संबंधी समस्या उत्पन्न कर सकता है, बिल्कुल करेगा। थर्मल प्लांट के नजदीक वायु में मौजूद फ्लाई एश पत्तियों और खेतों में फसलों पर जम जाती हैं और पौधों की उत्पादकता कम कर देती हैं। जैसे मान लो कोई यहाँ पर कोल इंडस्ट्री है या किसी वजह से यहाँ कोई थर्मल प्लांट है, तो वहाँ से जो फ्लाई एश आएगी तो जो पौधे होंगे उनकी पत्तियों पर जम जाएगी। अगर पत्तियों पर जमेगी तो फिर उनकी प्रोडक्टिविटी स्वाभाविक तौर से कम होगी, क्योंकि वहाँ पर ये अवरोध पैदा करेगी, तो फोटोसिंथेसिस में अवरोध पैदा करेगी, इनकी ग्रोथ नहीं हो पाएगी। तो स्वाभाविक सी बात है कि ये जो पौधों की प्रोडक्टिविटी है ये कम कर सकती है, यानी कि एक नुकसान हमारा ये भी है। अब इससे क्या लाभ कर सकते हैं हम लोग? सीमेंट में फ्लाई एश 35% तक मिलाया जा सकता है। भाई एक हम फ्लाई एश, फ्लाई एश का लाभ की जगह हमें इसमें हेडिंग वास्तव में ये देना चाहिए था कि फ्लाई एश को हम किस तरह से इसका फायदा उठा सकते हैं। चलो कोई बात नहीं, लाभ समझ लो कि इसका लाभ उठा सकते हैं। अब इतना बड़ा हेडिंग नहीं डाल लेते हैं, आप समझ रहे होगे कि फ्लाई एश वैसे लाभकारी नहीं है, लेकिन हम इससे लाभ भी उठा सकते हैं और प्रदूषक, प्रदूषण से मुक्ति भी कर सकते हैं, प्रदूषण से बचाव भी हो जाएगा। कैसे? फ्लाई एश कम भी हो जाएगी उससे, है, यानी कि हमारा जो वायु प्रदूषण है वो कम होगा। और दूसरा, इस फ्लाई एश का उपयोग हम सीमेंट में कर सकते हैं, ईंटें बनाने में कर सकते हैं, रोड बनाने में कर सकते हैं। तो ये जो सीमेंट फ्लाई एश है, इसमें पैंतालीस, पैंतीस परसेंट तक इसमें मिलाई जा सकती है सीमेंट में। फ्लाई एश की ईंटें हल्की और टिकाऊ होती हैं, तो फ्लाई एश से ईंटें बनाई जा सकती हैं। फ्लाई एश सड़क निर्माण में प्रयुक्त हो सकता है। फ्लाई एश जमीन की जल धारण बढ़ाता है, फ्लाई एश जमीन की जल धारण क्षमता को बढ़ाता है, ठीक है। तो हम इसका उपयोग जमीन में इस, इस रूप में भी कर सकते हैं। अब जरा देखते हैं कि ये बैग फिल्टर और साइक्लोन सेपरेटर ये क्या होते हैं। ये दो चीजें ध्यान से समझो, एक होता है हमारा बैग फिल्टर और एक होता है साइक्लोन सेपरेटर, ठीक है। दो बातें आपको बहुत ही महत्वपूर्ण है जो ध्यान रखनी है। बैग फिल्टर और साइक्लोन सेपरेटर क्या होता है ये हमें समझना है। देखो, जो कण 50 माइक्रोमीटर, ये होता है माइक्रोमीटर, यानी कि ten to power minus six कर लो अगर आपको इसका नहीं पता हो कि एक माइक्रोमीटर कितना होता है, तो ये एक micrometre ten to power minus six metre के बराबर होता है। जहां भी माइक्रो आएगा ten to power minus six हो जाएगा। तो अगर हमारे जो कण हैं, बैग फिल्टर का हम उपयोग कब करते हैं, जब ये कारखानों से उत्पन्न धुओं में मौजूद कणीय पदार्थ यानी पर्टिकुलेट मैटर, पीएम जिसको हम बोलते हैं, को अलग करने में प्रयुक्त होता है। ये 50 माइक्रोमीटर से छोटे कणों को अलग करता है। 50 माइक्रोमीटर से, सॉरी 50 माइक्रोमीटर ये रेंज है, हाँ 50 माइक्रोमीटर से जो छोटे कण हैं यानी कि इनका डायमीटर या व्यास 50 माइक्रोमीटर से कम होता है, ठीक है, तब हम इसको बैग फिल्टर से सेपरेट करते हैं। बैग फिल्टर की हमें कोई प्रक्रिया नहीं देखनी है क्योंकि ये तो फिर अलग हिस्सा हो जाएगा। केवल हमें इतनी समझ होनी चाहिए, बस ये इंस्ट्रूमेंट का नाम हमें पता होना चाहिए कि बैग फिल्टर क्या है। तो बहुत सिंपल सी बात है, एक है हमारा बैग फिल्टर और एक है हमारा साइक्लोन सेपरेटर। तो आप यहां पर देखोगे बैग फिल्टर क्या काम कर रहा है, बैग फिल्टर, और दूसरा साइक्लोन सेपरेटर। देखो बैग फिल्टर क्या काम करेगा, 50 माइक्रोमीटर से ऐसे पार्टिकल जिनका डायामीटर या व्यास 50 माइक्रोमीटर से कम होता है, छोटा होता है, या अधिकतम 50 मीटर तक, 50 माइक्रोमीटर तक होता है, तो उसको किस फिल्टर से सेपरेट किया जाता है, तो बैग फिल्टर से, ठीक है। क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आएगा कि भाई ये बताओ कि ऐसे हमारे पार्टिकल्स, ऐसे सॉलिड पार्टिकल्स जिनका डायमीटर 50 माइक्रोमीटर तक होता है उसको हम कैसे फिल्टर करते हैं, तो आप क्या बताओगे, बैग फिल्टर से। दूसरा, ऐसे पार्टिकल्स जिनका डायमीटर 50 माइक्रोमीटर से बड़ा या बड़ा समझ लो, मतलब एक रेंज तो हमें सेट करनी पड़ेगी ना, उससे छोटा और ये इससे बड़ा, तो हम किसका, मतलब 50 माइक्रोमीटर से बड़ा अगर होगा तो हम किसका उपयोग करेंगे, साइक्लोन सेपरेटर, यानी 50 माइक्रोमीटर तक बैग फिल्टर और इससे बड़े के लिए साइक्लोन सेपरेटर का प्रयोग करते हैं। ठीक है, बस इतनी बात ध्यान रखना है। 50 माइक्रोमीटर से बड़े व्यास के कणों को अलग करने के लिए साइक्लोन सेपरेटर का प्रयोग किया जाता है। अब हम बात करते हैं जैविक सूचक। ये तो इतना कॉमन होता है जैविक सूचक वाला कि ये तो मेरे ख्याल में अगर आप कोई 10 पेपर देख लोगे ना तो आपको जरूर ये क्वेश्चन उसमें दिख जरूर जाएगा कि हाँ लाइकेन वाला खास करके आपसे पूछा जाता है। जैविक सूचक जीवित जीव हैं जो पर्यावरण प्रदूषक के सूचक होते हैं। जैसे आपको पता है लाइकेन, लाइकेन क्या है, वायु प्रदूषण के महत्वपूर्ण जैविक सूचक होते हैं। लाइकेन ये आप बायोलॉजी में भी पढ़ोगे लाइकेन, ठीक है, सहजीवी करके सहजीविता में आप पढ़ोगे, लेकिन मुझे यहाँ पर एनवायरनमेंट को लेकर केवल इंडिकेटर के रूप में आपको ये बात बतानी है, इसलिए उसका मैं उपयोग कर रहा हूं। तो आपसे पूछे लाइकेन क्या है, ये वायु प्रदूषण के सूचक हैं। ध्यान देना, लाइकेन क्या है, वायु प्रदूषण के सूचक। तो ये वायु प्रदूषण के सूचक हैं, विशेषतः ये SO2 के सूचक हैं, क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव होते हैं। तो लाइकेन से हमें पता चल जाता है कि यहाँ वायु प्रदूषण है या नहीं है, ठीक है। तो ये लाइकेन के नाम से अगर आएगा कि वायु प्रदूषण के लाइकेन किस तरह से कार्य करते हैं, तो वायु प्रदूषण के सूचक के रूप में कार्य करते हैं। लाइकेन वायु प्रदूषण के महत्वपूर्ण जैविक सूचक होते हैं, यानी इंडिकेटर होते हैं। लाइकेन मुख्यतः अपने पोषक पदार्थ मिट्टी की अपेक्षा वायुमंडल से प्राप्त करते हैं। क्या होता है, जो लाइकेन होते हैं वो अपने पोषक पदार्थ मिट्टी की अपेक्षा वायुमंडल से प्राप्त करते हैं। लाइकेन वायु प्रदूषण के प्रति संवेदनशील होते हैं, बहुत सेंसिटिव होते हैं, इसलिए प्रदूषित शहरों में नहीं पाए जाते हैं। तो हो गए नहीं, जहां पर अगर वायु प्रदूषण होगा उस जगह लाइकेन नहीं पाए जाएंगे। क्यों? इसलिए नहीं पाए जाएंगे क्योंकि वो अपने जो पोषक तत्व हैं वो मिट्टी की अपेक्षा वायुमंडल से प्राप्त कर रहे हैं। और जहां पर अगर खास करके SO2 की अगर प्रेजेंस होगी, ठीक है, या आप ये कह लो कि यहाँ पर वायुमंडल में हमारा, या हम ये कह लें कि यहाँ पर वायु प्रदूषण होगा, तो ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है उसको लेकर, तो वहाँ लाइकेन पैदा नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये लाइकेन नहीं पाए जाएंगे। अब भारत का वायु गुणवत्ता सूचकांक, ये हमें ध्यान रखना है। इसमें क्या बात ध्यान रखनी है मैं आपको बताता हूं। एक बात तो ये ध्यान रखनी है कि जो भारत का वायु गुणवत्ता सूचकांक, जैसे हम देखते हैं ना क्वालिटी इंडेक्स जिसको हम बोलते हैं, air, air quality, air quality index AQI है। हम अक्सर ये न्यूज़ भी सुनते रहते हैं कि अब इस शहर का AQI इतना या इसका जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो इतना है, यानी यहाँ ज़्यादा वायु प्रदूषण है, यहाँ कम वायु प्रदूषण है। तो हम केवल वो नंबर देख लेते हैं और हम आइडिया लगाते हैं कि अच्छा यहाँ प्रदूषण ज़्यादा है, यहाँ कम है। तो आपने ये कभी सोचा है कि वो जो नंबर हमें मिल रहा है वो किन किन फैक्टर पर मिल रहा है, कौन कौन सी ऐसी बातें हैं जिसको शामिल करने के बाद में वो नंबर तय होता है कि इसका इतना नंबर है, ठीक है, और हमें कैसे पता चलता है कि कितने नंबर पर क्या स्थिति है। तो चलो मैं आपको बताता हूं। भारत का वायु गुणवत्ता सूचकांक आठ मुख्य प्रदूषकों के आधार पर तैयार किया जाता है। एक छोटा सा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भारत का वायु गुणवत्ता सूचकांक कितने प्रदूषकों के आधार पर तय किया जाता है। ऑप्शन होंगे सात, आठ, बारह, चौदह, जो भी है। तो आप क्या करोगे, आठ। कौन कौन से? एक तो ये जो पर्टिकुलेट मैटर होती हैं, कौन कौन सी? पीएम टेन। पीएम टेन का मतलब पर्टिकुलेट मैटर टेन माइक्रोमीटर से छोटे जो कणीय पदार्थ होते हैं उसको हम पर्टिकुलेट मैटर टेन बोलते हैं। यानी कि हम जब एयर क्वालिटी इंडेक्स निकालते हैं तो हम पहले ये चेक करते हैं कि यहाँ पर पीएम टेन वाले, पीएम टेन का जो हमारे लेवल है वो क्या है। पीएम टेन का मतलब है टेन माइक्रोमीटर से छोटे जो कणीय पदार्थ हैं, पर्टिकुलेट मैटर टेन माइक्रोमीटर से छोटे वाले कणीय पदार्थ हैं, उसको हम चेक करेंगे। दूसरा 2.5 माइक्रोमीटर से छोटे पदार्थ, यानी कि एक होता है पीएम टेन, एक होता है पीएम टू पॉइंट फाइव, ठीक है, टू पॉइंट फाइव, पीएम टू पॉइंट फाइव का मतलब क्या होता है, 2.5 माइक्रोमीटर वाले, उससे छोटे पदार्थ। तीसरा हमारा नाइट्रोजन ऑक्साइड, चौथा कार्बन मोनोऑक्साइड, पांचवा ओजोन, छठा सल्फर डाइऑक्साइड, सातवां अमोनिया और आठवां लेड। अब यहां देख लो, मान लो आपसे कोई पूछे कि भारत का वायु गुणवत्ता सूचकांक इनमें से किसके आधार पर नहीं तय होता है, तो ध्यान रखना उसमें जो आठ ये पैरामीटर हैं उसमें से कुछ अलग आपसे दिया जाएगा तो उस पर आधारित नहीं होता है। कौन कौन से हैं आठ, फिर से सुन लो, PM ten, PM two point five, PM ten का मतलब पर्टिकुलेट मैटर टेन, इसका मतलब टेन माइक्रोमीटर से छोटे कणीय पदार्थ, पीएम टेन से छोटे वाले, ऐसे पीएम टू पॉइंट फाइव से छोटे वाले, ठीक है, नाइट्रोजन के oxide, carbon monoxide, ozone, sulphur dioxide, ammonia और लेड, इन आधार पर तय होता है। और ये कैसे तय होता है इसको हम देखते हैं। इंडेक्स स्केल कैसे बनाया जाता है, अगर जीरो से पचास तक रहता है तो ग्रीन, हरा, और ऐसा होता ही नहीं है, जीरो से पचास वाला कोई है ही नहीं, ठीक है। तो अगर आपको लगेगा कि यहां पर इंडेक्स अगर जीरो से पचास है, यानी ग्रीन अगर आपको दिख रहा है, ये भी कलर भी ध्यान रखना और ये स्केल भी याद रखना पड़ेगा आपको, है तो आप बताओगे ये अच्छा है हमारा, यानी कि यहाँ वायु प्रदूषण नहीं है। दूसरा, अगर इक्यावन से सौ है तब भी कोई बात नहीं, हल्का हरा है, ठीक है, कोई इश्यू नहीं है। अगर एक सौ एक से दो सौ तक है तो ये हल्का प्रदूषित बोलेंगे हम लोग, यानी पीला, पीला वाला। अगर नारंगी दिख रही है वहां पर रेंज तो वो दो सौ एक से तीन सौ वाली है, यानी खराब। और अगर लाल दिख रहा है तो बहुत खराब।
यानी 301 से 400 है, 301 से 400 बहुत खराब। और अत्यंत खराब स्थिति और खतरनाक स्थिति गहरा लाल या मैरून कलर होता है वो 401 से 500। और आप देखते क्या हो कि इससे भी कहीं ज़्यादा ये इंडेक्स पहुँच जाता है, तो कहीं ज़्यादा स्थिति खराब है। वायु प्रदूषण की स्थिति दिल्ली में दिवाली के बाद अगर आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, खास करके उस समय पर। अब हम देखते हैं कैटालिटिक कन्वर्टर क्या होते हैं, ये भी हमें देखना है। कैटालिटिक कन्वर्टर, फिर अम्ल वर्षा, बस इतना हमें देखना है। कैटालिटिक कन्वर्टर मतलब उत्प्रेरकी परिवर्तन। ये क्या होता है, देखो आप ऐसे समझो, जो वाहनों से उत्सर्जित गैसें जैसे नाइट्रोजन के ऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोकार्बन को अगर हम किसी कैटलिस्ट की सहायता से इसको कन्वर्ट कर दें, ये हानिकारक गैसें अगर हम किसी कैटलिस्ट या उत्प्रेरक की सहायता से इनको हानिकारक जो गैस ना है, है नॉन हार्मलेस जिसको हम बोलते हैं, हानिकारक गैस से उसको सामान्य में अगर हम कन्वर्ट कर दें तो हम इसको कैटालिटिक कन्वर्टर बोलेंगे। गैर हानिकारक गैसों में परिवर्तन कर दें तो हम इसको क्या बोलेंगे, कैटालिटिक कन्वर्टर। जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड को हम कार्बन डाइऑक्साइड में कर सकते हैं, नाइट्रोजन के ऑक्साइड को नाइट्रोजन में कर सकते हैं, हाइड्रोकार्बन को हम जल और कार्बन डाइऑक्साइड में कर सकते हैं। जैसे मान लो मैं आपको बताऊँ, नाइट्रोजन के ऑक्साइड हैं तो आपको पता है नाइट्रोजन के ऑक्साइड और हाइड्रोकार्बन मिलेंगे फिर तो पी ए एन पेन यहाँ पर प्रदूषक की तरह आ जाएगा। नाइट्रोजन के ऑक्साइड यहाँ पर ओजोन को जन्म दे सकते हैं, यानी कि यहाँ पर फोटोकेमिकल स्मोक पैदा हो जाएगा, तो हमारे लिए तो खतरनाक है ना। तो हम क्या करेंगे, कैटलिस्ट की प्रेजेंस में एक उत्प्रेरक लेंगे, किसी कैटलिस्ट की प्रेजेंस में नाइट्रोजन के ऑक्साइड को हम नाइट्रोजन में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है, तो हमें शांति मिलेगी कुछ। ये हानिकारक थी और ये गैर हानिकारक है। अब हाइड्रोकार्बन है, हाइड्रोकार्बन का मतलब कार्बन और हाइड्रोजन होगा, हम इसको कैटलिस्ट की प्रेजेंस में जैसे इसका दहन कर देंगे, कैटलिस्ट की प्रेजेंस में, मतलब इसको कंबसन कर देंगे, इसका जलाएँगे इसको, तो इससे क्या होगा, कंप्लीट कंबसन, तो इससे ये कार्बन डाइऑक्साइड और पानी में बदल जाएगा। भाई कोई भी हाइड्रोकार्बन का अगर पूर्ण दहन कर दिया जाए तो वो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में बदल जाएगा, ठीक है, यानी ये हानिकारक था अभी और हमने गैर हानिकारक में बदल दिया। दूसरा हमारे पास में क्या है, एक है हमारे पास नाइट्रोजन के ऑक्साइड हो गए, हाइड्रोकार्बन हो गए, और क्या कर सकते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है, कार्बन मोनोऑक्साइड को हम कैटलिस्ट की प्रेजेंस में कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो इसको हम कैटालिटिकल कन्वर्टर बोलते हैं। अब आ जाती है हमारी अम्ल वर्षा यानी एसिड रेन, ठीक है, यही हमारा लास्ट पार्ट है, यहां तक आपको पढ़ाई करनी है अपनी अभी।
नेक्स्ट क्लास में मैं आपको आपसे क्वेश्चन पूछूँगा, ठीक है? अगली क्लास में आप पूरा अच्छे से पढ़कर आना। जैसे पिछला एक टॉपिक था हमारा, उसके बाद में मैंने क्वेश्चंस का डिस्कशन किया था। ऐसी एक पूरा भाग हमारा आज कंप्लीट होता है। या आप एक काम कर लो, अभी एक और हो जाने दो, कल आप तो तैयारी करो, ठीक है? मैं इस इतने भाग से ही पूछ लूँगा, लेकिन आप कल वाला जो हमारा पार्ट है, जल प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण, उसको कंप्लीट होते ही मैं कंबाइंड वाला भी पूछ लूँगा आपसे क्वेश्चंस, ठीक है? तो उससे क्या होगा कि आपको आइडिया भी लगेगा कि इस तरह से क्वेश्चंस की डिमांड होती है और आपको अपनी प्रिपरेशन का भी अंदाज़ा लगेगा। अम्ल वर्षा यानी एसिड रेन, ये क्या होती है? बहुत सिंपल सी बात है, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड, जिसमें मतलब नाइट्रोजन के ऑक्साइड और सल्फर के ऑक्साइड अगर ह्यूमिडिटी की वजह से पानी के संपर्क में आते हैं तो ये एसिड बनाएगा। जैसे सल्फर डाइऑक्साइड क्या करेगा, पानी है इसमें सल्फर डाइऑक्साइड मिल गया है तो क्या बनाएगा, H two S O three. ये सल्फ्यूरस एसिड है, हैं? सल्फ्यूरिक नहीं है ये, सल्फ्यूरिक होता है H two S O four, लेकिन ये भी एसिड है, सल्फ्यूरस एसिड। तो ये भी एक एसिड है, तो ये एसिड रेन की वजह बनता है। ऐसे ही हम NO2 water मिलेगा, क्या बनेगा, नाइट्रिक एसिड, नाइट्रिक एसिड, तो एसिड बन जाएगा ये। तो आप यहाँ पर ऐसे समझो कि इसकी वजह से ही जो सल्फर के ऑक्साइड या नाइट्रोजन के ऑक्साइड की वजह से अम्ल वर्षा यानी एसिड रेन होती है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि अम्ल वर्षा सल्फर डाइऑक्साइड तथा नाइट्रोजन ऑक्साइड जैसे यौगिक की रासायनिक क्रियाओं का परिणाम है। ये वायुमंडल में बहुत ऊंचाई तक पानी तथा रसायनों से अभिक्रिया करके पहुँच जाते हैं, जैसे मैंने यहाँ दिखाया है, और अधिक अम्लीय प्रदूषक बनते हैं, बनाते हैं, जो वर्षा के साथ नीचे गिरते हैं, इसी को ही अम्ल वर्षा कहते हैं। SO2 को हम क्रैकिंग गैस भी बोलते हैं, ये भी बड़ी महत्वपूर्ण बात है। क्रैकिंग गैस क्यों बोलते हैं, और इसका मैंने पिछली क्लास में भी उदाहरण लिया था, फिर ले रहा हूं। SO2 को क्रैकिंग, क्रैकिंग मतलब क्षरण करने वाली गैस, क्रैक का मतलब जानते हो ना, डिके है, तोड़ना, क्रैक करना मतलब तोड़ना। तो SO2 को क्रैकिंग गैस कहा जाता है। यदि ये लगातार पत्थरों पर प्रभावित की जाए तो पत्थर क्षत विक्षत हो जाता है। अगर आप ये पत्थर है, लगातार अगर SO2 gas यहां पर आएगी तो पत्थर क्या होगा, पत्थर का क्षरण हो जाएगा, ठीक है, डिके हो जाएगा। जैसे उदाहरण के तौर पर मथुरा रिफाइनरी से निष्कासित SO2 gas Taj Mahal की तबाही का कारण है। बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, ताजमहल की तबाही का जो कारण बनती जा रही है तो वो मैंने आपको पिछली क्लास में ही बताई थी, यही है सल्फर डाइऑक्साइड गैस, क्योंकि यहीं पर मथुरा रिफाइनरी है। पिछली क्लास में मैंने आपको बताया था कि मथुरा आगरा की सीमा लगी हुई है, तो इतनी पास होने की वजह से जो SO2 लगातार वहां के पत्थर पर अगर प्रभावित होगी तो उसके पत्थर को क्या करेगा, वो डिके करेगा, ठीक है।
ये चिंता का विषय है। अधिक अम्लता के कारण अम्ल वर्षा के हाइड्रोजन आयन, भाई अगर मान लो एक और नुकसान आप सुनो एसिड रेन का, कि अगर ज्यादा अम्लीयता हो जाएगी तो यहाँ क्या होगा, हाइड्रोजन आयन होंगे। भाई जब मान लो कोई एसिड होता है तो एसिड में हाइड्रोजन आयन, जो हमारे हाइड्रा एसिड जिसको बोलते हैं, उसमें हाइड्रोजन आयन होगा। जरूरी नहीं है सब एसिड में हाइड्रोजन आयन होते हैं, लेकिन जो हम एसिड जिस रूप में जानते हैं, हाइड्रा एसिड जिसको बोलते हैं, उसमें आपको हाइड्रोजन आयन मिलेगा। तो हाइड्रोजन आयन एवं मृदा के पोषक धनायन, जो हमारी, अब जरा समझो यहाँ पर हम आपको क्या बताने जा रहे हैं कि जो एसिड रेन होती है वो मृदा की उर्वरकता को कैसे खत्म करती है। और एक जब हम मैं आपको एक पार्ट पढ़ाऊंगा यहाँ पर भारतीय कृषि है, उससे संबंधित जब भाग, भाग को हम डिस्कस करेंगे तो उसमें, या आप इतना जानते भी होंगे कि जब आप कोई खेती की बात करते हो तो वहाँ पर पीएच का बहुत बड़ा रोल होता है। आप चेक करते हो कि हमारी खेती जहाँ हम कर रहे हैं वहाँ उस ज़मीन में उसकी जो मिट्टी है उसका पीएच क्या है। जब आपको पीएच पता चल जाता है तो उस आधार पर उस मिट्टी के कौन, उस मिट्टी में कौन-कौन से पोषक तत्व की आवश्यकता ये तय किया जाता है। तभी हम तय कर पाते हैं कि हम उसकी उत्पादकता को कैसे बढ़ाएंगे या उसमें क्या-क्या हमें उगाना चाहिए, ठीक है। तो पीएच का बहुत बड़ा रोल होता है जो हम वहां देखेंगे। लेकिन फिलहाल आप यहाँ पर ये समझो कि अधिक अम्लता के कारण अम्ल वर्षा के हाइड्रोजन आयन एवं मृदा के पोषक धनायन, मृदा जो यानी मिट्टी जो है उसमें पोटेशियम, मैग्नीशियम, ये क्या करेंगे, ये हाइड्रोजन के साथ में अगर कंबाइन होते हैं, इसमें आदान प्रदान होता है, तो इसके पोषक तत्व नष्ट हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं। लीचिंग बोल रहे हैं हम इसको, लीचिंग बोली जाती है चीज, इसको रिप्लेस करना लीचिंग है। लीचिंग का मतलब है एक आयन से दूसरे आयन का रिप्लेसमेंट, लीचिंग होता है इसको हम, ठीक है, या इसको निक्षालन बोलते हैं, निक्षालन हिंदी में। तो सीधी सी बात यह है, आपको नहीं भी पता रहे लीचिंग वीचिंग उसको छोड़ो, आप बस इतना ध्यान रखो, बहुत आसान सी बात कि अम्ल वर्षा का एक और बड़ा नुकसान हम देखते हैं, उर्वरा, उर्वरकता में कमी, फर्टिलिटी जो होती है हमारी डाउन होती है। है कैसे? क्योंकि जो हमारी मृदा के, जो हमारी मिट्टी के पोषक तत्व हैं, उनके जो आयन है जैसा पोटेशियम, मैग्नीशियम, वो रिप्लेस हो जाते हैं हाइड्रोजन आयन से, तो इसकी वजह से उनके पोषक तत्व में कमी आएगी और मृदा की उर्वरकता कम हो जाएगी। एक और फैक्ट देखो, नॉर्वे आपने सुना है, नॉर्वे अम्ल वर्षा से सबसे ज्यादा प्रभावित देश है। अगर आपसे कोई पूछे कि अम्ल वर्षा से सबसे ज्यादा प्रभावित देश कौन सा है, नॉर्वे सबसे ज्यादा प्रभावित इसी को माना जाता है। ऐसे देशों में नदियां और झीलें जैविक रूप से मृत होती जा रही हैं, ठीक है। जैविक ये क्या होता है, नदियों का मृत है, जैसे ये बायोलॉजी में भी, सॉरी इसमें ज्योग्राफी में भी पढ़ते हैं, ठीक है। हम जानते हैं कि जैविक मरुस्थल, एक नदी बहुत पूछी जाती है कि किस नदी को बंगाल में बंगाल में एक नदी है, बंगाल के हमारे पश्चिम बंगाल में लिखो, पश्चिम बंगाल में किस नदी को जैविक मरुस्थल बोला जाता है? इसको बंगाल का शोक भी कहते हैं। ठीक है, ये जैविक मरुस्थल का मतलब सिंपल सी बात यह है कि उसमें वास्तव में ऐसी कंडीशन आ गई है, मतलब इतना ज़्यादा जल प्रदूषित हो गया है, जल प्रदूषण के समय भी देखेंगे इसको, कि वहाँ पर जीवन ही संभव नहीं जा रहा है। तो इसीलिए हम उसको क्या बोल रहे हैं, जैविक मरुस्थल। आपको कमेंट करके बताना है, पश्चिम मैंने बहुत बार बताया है, तो एक बार आप भी बताओ कि पश्चिम बंगाल में किस नदी को जैविक मरुस्थल कहा जाता है। ठीक है, कमेंट करके बताना। तो यहाँ पर इसलिए अम्ल वर्षा को झील कातिल भी कहा जाता है, झील कातिल। अम्ल वर्षा कनाडा के अलावा, कनाडा और अन्य स्कैंडिनेवियाई जो देश है ना, स्कैंडिनेवियाई देशों में अम्ल वर्षा सबसे बड़ी चिंता का कारण है। अम्ल वर्षा सूचना केंद्र कहाँ पर है? मैनचेस्टर, इंग्लैंड में है। तो ये हमारा डिस्कशन था जिसमें मैंने वायु प्रदूषण से संबंधित सभी बातें कंप्लीट कर ली हैं। कल इसको लेकर मेरे, मेरी कोशिश होगी, मेरा प्रयास होगा कि मैं पूरा जल प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण कल की क्लास में खत्म कर दूं। ठीक है, तो इस तरह से आपका जलवायु परिवर्तन और उसके जो कारण, उसके जलवायु परिवर्तन के जो मुख्य कारण है, वो पूरा भाग आपका कंप्लीट हो गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में हम इसी को पहले पूरा करेंगे, उसकी नेक्स्ट क्लास में जो हमारा भाग होगा जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है वनों से संबंधित, वनों और मतलब फॉरेस्ट एंड रिलेटेड पार्ट, जिसमें बहुत सारे टॉपिक आपके छोटे-छोटे कवर हो जाएंगे, काफ़ी सारे टॉपिक्स में कवर होंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। ओके।